हेलो एवरीवन, तो कैसे हो आप सभी लोग। आपको पता है कि IELTS का जो स्पीकिंग का मॉड्यूल है काफ़ी इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है और बच्चों को प्रॉब्लम भी इसी में ज़्यादा आती है। बच्चों का बैंड स्कोर नहीं आ पाता, बैंड स्कोर 5.5 पर स्टक होकर रह जाता है। तो आखिर किया क्या जाए कि बैंड स्कोर अच्छा आ सके। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ईडियम होते हैं ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके साथ आपका बैंड स्कोर काफ़ी, कह सकते हैं कि बैंड स्कोर पर काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है। आपको अपने जो स्पीकिंग टेस्ट में 2 से 3 ईडियम तो चूज़ करने ही करने हैं। और अगर आप 8 से 9 बैंड भी स्पीकिंग में लेना चाहते हैं वो भी पॉसिबल नहीं है। वो पॉसिबल तब ही होगा जब आप उसमें ईडियम यूज़ करेंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 5 ईडियम बताने वाला हूं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी कह सकते हैं कि पावरफुल ईडियम है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ईडियम है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। आगे चलकर भी ऐसा ही जो कंटेंट है हम आपके साथ शेयर करने की कोशिश करेंगे। तो फिर शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
हमारी पहली ईडियम है full of beans. Full of beans का मतलब क्या होता है कि समवन who is active, जो कि बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हो। एग्जाम्पल क्या है कि my nephew is full of beans, he can play all day. मतलब कि मेरा नेफ्यू फुल ऑफ बीन्स है, यानी कि बहुत एक्टिव है, वो सारा दिन खेल सकता है। तो इस ईडियम को आपने ज़रूर से यूज़ करना है जब आपको जो सही मौका मिले। तो आगे जो नेक्स्ट हमारी ईडियम है make up your mind. I made up my mind to score good band in IELTS. मतलब कि अपना जो माइंड है वो बना लेना, अपना मन बना लेना। इसकी एग्जांपल आ गई कि मैंने IELTS में अच्छे बैंड स्कोर करने के लिए अपना जो माइंड है वो बना लिया है। तो ये थी हमारी सेकंड एक जो ईडियम है। अब हम बढ़ते हैं हमारी थर्ड ईडियम की ओर। तो थर्ड ईडियम है over the moon, on cloud nine. इनमें से कोई भी आप एक चूज़ कर सकते हैं। यानी कि जब आप बहुत खुश हो तब आप इस ईडियम को आपने चूज़ करना है अपनी स्पीकिंग में। जो आपका जो और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको जहाँ पर बताना चाहता हूँ कि इंट्रोडक्शन में जो ईडियम है वो चूज़ ना करना। पार्ट सेकंड में कर सकते हैं, पार्ट थर्ड में आप कर सकते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या आएगा, I was on cloud nine, I was over the moon when I scored 8 band in reading. तो ये थी हमारी थर्ड ईडियम। फोर्थ ईडियम है आपकी अंडर द वेदर, यानी कि थोड़ा सा बीमार होना। I am feeling a bit under the weather, मैं थोड़ा सा बीमार मतलब कि महसूस कर रहा हूँ। तो ये आपकी फोर्थ जो कि ईडियम है। अब हम बढ़ते हैं हमारी लास्ट जो ईडियम है जो कि आपको अच्छा बैंड स्कोर करवा सकती है आपके स्पीकिंग के मॉड्यूल में, लीव नो स्टोन अनटर्न्ड, यानी कि कोई भी रास्ता मैं नहीं छोड़ूंगा। I will leave no stone unturned to buy my dream house. मैं कोई भी रास्ता नहीं छोड़ूंगा अपना ड्रीम हाउस बाय करने के लिए। तो ये जो ईडियम है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ईडियम है, ये आपका बैंड स्कोर काफ़ी अच्छा कर सकती है अगर आप इसको अच्छे तरीके से यूज़ करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.